उत्तर प्रदेश में 2022 में होने वाले बिधानसवा चुनाओं के लिए प्रियंका गांधी ने बरी घोशना की है। प्रियंका के इस घोशना पे राय बलेली सीट से कॉंग्रेस की विधायक अधिती सिंग और बहुजन समाथ पार्टी की मुख्या मायवती ने जोरदार पलटवार किया है। अधिती सिंग ने कहा कि 40% टिकटे महिलाओं को देंगी तो यह तो बहुत अच्छी बात है। इस बात से इंकार नहीं कर सकते हैं कि बहुत अच्छी पहल होगी। बशर्ते उनको फालतू की टिकट ना दे। आमोमन क्या होता है कि महिलाओं को ऐसी सीटों पर टिकटों देते हैं जो बहुत टीपिकल सीट होती है। अधिती सीजि से जब सवार पूचा गया कि क्या 2022 के बिधान सवा चुनाओ में वह प्रियंकर गानधी के हाथ मजबूत करेंगी। इस पर राइबरेलिस से बिधायक अधिती ने कहा कि वह पहले अपने हाथ को मजबूत करे। करें अपने नेताओं को इस तरह से ट्रीट करना है किस तरीके से पार्टी में बनाए रखना है सबसे पहले कॉंग्रेस पार्टी इस चीज पर थोरा मंथन करें वहीं मायवती ने कॉंग्रेस की महिलाओं को 40% टिकर देने की घोशना को कोरी चुनावी नाटक बाजी बताया ह मायवती ने कहा कि कॉंग्रेस अब सत्ता में होती है वो उनके अच्छे दिन होते हैं तो इनको दलित पिछले वो महिलाओं आदी याद नहीं आती अब जब उनके बुरे दिन नहीं हट रहा है तो पंजाब में दलित की तरह उत्तरप्रदेश में इनको महिलाओं याद कोण्गिर्स का स्वभाव है कहना कुछ वह करना कुछ उन्होंने कहा कि यूपी में देश में महिलाओं की आधियाब आदी हैं तथा इनका हीत वो कल्यान ही नहीं बलकी इनकी शुरक्षा आदरसंमान के पड़ती थोष वो इमंदार प्रयास की सत्तक प्रक्रिया जिसके प फिजदी टिकट महिलाओं को देने का एलान किया है प्रियंका गांधी ने कहा है कि इसके लिए उन्होंने आवेदन पत्र मांगे हुए है प्रियंका ने कहा कि उनका बस चलता तो वो 50% टिकट दे देती यूपी में आरेक्शन बढ़ेगा तो देश भी बढ़ेगा उन्होंन